नमस्कार किसान साथियों, आप देख रहे हैं Krishi Sansar यूट्यूब चैनल। मैं हूं आदर्श और आप के बीच में नई नई वीडियो मुर्गी पालन संबंधित लेकर आता रहता हूं। जैसा कि हमारे चैनल का उद्देश्य है समेकित कृषि प्रणाली, आने वाले टाइम में हम सभी चीज़ों की वीडियोस आपको उपलब्ध करवाएंगे। अभी हमारा Poultry का सीरीज चल रहा है, तो आज मैं Poultry सीरीज में एक ऐसा वीडियो लेकर आया हूं जिसमें हमारे नए किसान साथी जो poultry farm खोलना चाहते हैं और Poultry से जुड़ना चाहते हैं, वो प्रशिक्षण कहाँ से लेंगे, उनको ऋण की व्यवस्था कैसे करनी होगी और वह मुर्गी पालन कैसे शुरू करें और उनको अवसर इसके बाद भी किधर किधर प्राप्त हो सकते हैं और उनका प्रशिक्षण संस्थान जो मुख्य मुख्य प्रशिक्षण संस्थान है वो कहाँ कहाँ पर है, हम इसके बारे में बात करेंगे। यदि आप इसके लिए हमारे वीडियो पर आए हैं तो वीडियो में बने रहें और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यह वास्तविकता है मित्रों कि मुर्गी पालन काफ़ी मुनाफा देने वाला व्यवसाय है। आजकल हमारे देश में हरियाणा, पंजाब, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में भी और बिहार और बंगाल में भी मुर्गी पालन जोर शोर से शुरू किया जा रहा है। यही कारण है हमारा देश अंडा उत्पादन में चौथे स्थान पर आ गया। आप भी यह व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। आपको मालूम है, हम Krishi Sansar यूट्यूब चैनल से समेकित कृषि प्रणाली के अंतर्गत किसानों को मुर्गी पालन के बारे में अभी बता रहे हैं, जिसमें हम उनको फ्री रेंज मुर्गी पालन और देसी ब्रीड को प्रमोट करने का प्रोग्राम करते हैं। ब्रॉयलर के किसानों का हम कुछ इंटरव्यू ले चुके हैं, जो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर आप वीडियोस ऑप्शन में देख सकते हैं। बहरहाल मैं उनको देसी मुर्गी पालन के लिए प्रमोट करता हूँ। आज हम जानेंगे कि हम प्रशिक्षण कैसे लें। कुछ साथी हमारे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछते हैं कि मुर्गी पालन हम कैसे शुरू करें, उसकी क्या-क्या आवश्यकताएं हैं, क्या जानकारियां हैं, आप हमें कुछ बताइए। तो उसके लिए मैं सोचा कि एक वीडियो ही डाल देता हूँ, अच्छा रहेगा। तो आप प्रशिक्षण लीजिए इसके लिए। अब प्रशिक्षण के लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए? मुर्गी पालन उद्योग में प्रशिक्षण प्राप्ति के लिए कोई निश्चित शैक्षिक योग्यता और आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है। कोई भी युवा जो मुर्गी पालन क्षेत्र में नौकरी करना या स्वरोजगार अपनाना चाहता है, नौकरी करने का मतलब है आप कहीं भी जाकर के किसी बड़े संस्थान पर नौकरी करना चाहते हैं तो, तो अभी तक तो उसका अपना प्राइवेट फार्म है, तो वह अगर कुछ योग्यता रखता है तो ठीक है, नहीं तो ऐसी कोई योग्यता की आवश्यकता भी नहीं है, आप वहाँ पे प्रवेश ले सकते हैं। हमारे लगभग किसान साथियों को यह ज्ञात होगा कि सरकार मुर्गी पालन को लघु उद्योग घोषित कर चुकी है। तो लघु उद्योग घोषित करने का मतलब है कि हमें ऋण मिल सकता है। मुर्गी पालन शुरू करने के लिए सरकारी सहायता भी मिलती है।
अगर आप मुर्गी पालन करना चाहते हैं तो सरकारी सहायता के अंतर्गत इच्छुक व्यक्ति हैं तो देश के किसी भी भारतीय स्टेट बैंक की शाखा में आप पचास हज़ार रुपये तक का ऋण ले सकते हैं, जिससे आप अपना स्वरोजगार चला सकते हैं। चलिए जानते हैं मुर्गी पालन कैसे शुरू करें। मुर्गी पालन शुरू करने के लिए कोई बहुत बड़ी लागत की आवश्यकता नहीं है। अगर आप बहुत बड़े स्तर से शुरू करना चाहते हैं तो आप बड़ा इन्वेस्ट कीजिए, छोटे स्तर से शुरू करना चाहते हैं तो छोटा इन्वेस्ट कीजिए। सबसे छोटा इन्वेस्टमेंट अगर मैं कहूँ तो 20 से 25 मुर्गियों से आप शुरू कर सकते हैं, जिसमें दो मुर्गे होने ज़रूरी हैं। अब इसके लिए आपको जिस घर में आप मुर्गियों को रख रहे हैं वहाँ पर मुर्गियाँ अंडा देना जो पसंद करती हैं वह एकांत में अलग से अलग जगह पर अंडा देना पसंद करती हैं। जैसे आप देखेंगे कोने, किसी कोने में मुर्गियों ने अंडा दिया है। उसके लिए आप अपनी सुविधा के लिए ऐसा करना होगा कि हमें कोई छोटा बर्तन रखना है, जैसे लकड़ी के पेटी या सब्जियों की पेटी जो आप मार्केट में देखते हैं, या प्लास्टिक का कुछ टब वगैरह टाइप का रख के उसमें खरपतवार रखना है, या फिर आप बालू रख सकते हैं, रेती। ऐसा करने से मुर्गियाँ उसी में अंडा देती हैं और हमें अंडा इकट्ठा करने में तकलीफ़ नहीं होती है। अब दूसरी चीज़ ये है कि मुर्गी, जो मुर्गियाँ अंडा देती हैं उनको हमें ठोस आहार देना होता है, जिससे वह तकरीबन आधा एक घंटा दाना पानी करने के बाद अपने डिब्बे में रह सकें, बाहर ना जाएं। और आमतौर पर जो ये मुर्गी के बच्चे होते हैं ये छः महीने के बाद पूरे फुल पीक पे अंडा देना चालू करते हैं। इसके लिए इनका आहार साफ़ सुथरा होना चाहिए और हरी सब्जियां आप इनको देते रहें। किसान साथियों, हरी सब्जियों के साथ साथ मुर्गियों को पुदीना, प्याज और लहसुन भी देना चाहिए। आइए बात कर लेते हैं इनके प्रशिक्षण के बारे में। दिल्ली सरकार द्वारा संचालित कुक्कुट फार्म महारौली में स्थित है। वहाँ से सात किलोमीटर दूरी पर सतबड़ी गांव के पास है। और इस संस्थान में वर्ष में दो बार प्रवेश दिया जाता है, एक दस अप्रैल से नौ मई तक तथा बीस अक्टूबर से उन्नीस नवंबर तक एक मास का प्रशिक्षण दिया जाता है। कोई भी युवा जो मुर्गी पालन व्यवसाय में आना चाहता है इस संस्थान में प्रवेश ले सकता है। एक बार में कुल सौ लोगों को प्रवेश दिया जाता है। तो अब मुर्गी पालन में अवसर क्या-क्या हैं, युवा साथियों को ये भी जानना होगा। कुक्कुट पालन में डिप्लोमा या डिग्री प्राप्त युवा सरकारी, अर्ध सरकारी संस्थानों तथा सहकारी संस्थानों, विशेषकर व्यावसायिक तथा पशु कल्याण संगठनों, चिड़ियाघरों, राज्य सरकार के अधीन प्रशिक्षण केंद्रों में रोजगार पा सकते हैं। स्नातकोत्तर डिग्री प्राप्त जो युवा हैं वह फार्म अधीक्षक, फार्म प्रबंधक बन सकते हैं और स्नातक डिग्री धारक सहायक फार्म अधीक्षक और कुक्कुट विकास अधिकारी या सुपरवाइजर जैसे पद को प्राप्त कर अपना करियर बना सकते हैं। या जो आपकी अन्य गण्य कंपनियां हैं ब्रॉयलर फार्मिंग से संबंधित, सुगना, आई बी, ई टी सी, उन सबके पदों पर ऐसे ही भर्तियां होती हैं।
आइए बात कर लेते हैं देश के कुछ प्रसिद्ध संस्थान जो प्रशिक्षण संस्थान हैं हमारे, जिनमें मुर्गी पालन, उत्पादन, उनके आहार संबंधी प्रमाण पत्र, डिप्लोमा या डिग्री के पाठ्यक्रम चलाए जाते हैं। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जबलपुर, मध्य प्रदेश, मुर्गी पालन तथा डेयरी उत्पादन से एक वर्षीय डिप्लोमा यह देता है। ककतिया विश्वविद्यालय वारंगल, आंध्र प्रदेश में है। मराठवाड़ा विश्वविद्यालय औरंगाबाद, महाराष्ट्र में है। कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर, उत्तरांचल में है। पशुपालन संस्थान जबलपुर, मध्य प्रदेश में है। हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार, यह हरियाणा राज्य में है। पंजाब कृषि विश्वविद्यालय लुधियाना, पंजाब में स्थित है। कुक्कुट फार्म सतबड़ी गांव, नज़दीकी महरौली, नई दिल्ली, यह नई दिल्ली में स्थित है। किसान साथियों, इनके अलावा आप अपने किसी भी विकास केंद्र, तहसील स्तर पर और जिला स्तर पर संपर्क करके प्रशिक्षण के लिए जानकारी ले सकते हैं और अपने नज़दीकी कृषि विश्वविद्यालयों में भी आप प्रशिक्षण लेने की कोशिश करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। किसान साथियों, उम्मीद करते हैं हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। धन्यवाद।